देश में लोकसभा चुनावों का बिगुल बज चुका है। पहले चरण का जो मतदान होगा उसको लेकर नामांकन प्रक्रिया पूरी हो चुकी है, तो वहीं दूसरे चरण की नामांकन प्रक्रिया आज से शुरू हो चुकी है। देखिए, राजस्थान में अगर 25 सीटों के समीकरण की बात की जाए तो इन 25 सीटों में से दोनों ही प्रमुख पार्टियों द्वारा लगभग सभी सीटों पर अपने प्रत्याशियों की घोषणा कर दी गई है। पहले चरण में जहां सिर्फ जयपुर शहर से Congress ने अपना प्रत्याशी बदला, तो वहीं अब दूसरे चरण में भी Congress की ओर से कुछ सीटों पर प्रत्याशियों के नाम बदलने की चर्चाएं हैं, वे जोरों पर हैं। इसके साथ ही पिछले 10 सालों से bjp लगातार 25 में से 25 सीटें अपनी झोली में डाल रही है, तो इस बार के चुनाव में bjp के सामने कुछ सीटों को लेकर संकट खड़ा होता हुआ नजर आ रहा है। बताया यह जा रहा है, या यूं कहें कि राजनीतिक पंडितों का कहना है कि पिछले 10 सालों से bjp जो 25 सीटों का रिकॉर्ड बना रही थी, इस बार वो रिकॉर्ड टूट सकता है। यानी कि मोदी का जो 400 पार जाने का सपना है, उसमें कहीं ना कहीं राजस्थान की भी कुछ सीटें उनके झोली से बाहर गिर सकती हैं। इनमें से नागौर, चूरू और बाड़मेर की सीट सबसे ज्यादा टक्कर की नजर आ रही है। यहां हम बात कर रहे हैं Congress की। देखिए, आजादी के बाद से ही लगातार Congress का अपना वर्चस्व रहा था, लेकिन 2014 में जब मोदी लहर चली थी, उसके बाद से ही देश में एक bjp की ऐसी लहर चली कि Congress की सत्ता लगातार उनके हाथ से मिट्टी की तरह बिखरती चली गई। राजस्थान में इस समय राजनीति काफी चर्चाओं में है, क्योंकि राजस्थान की कुछ सीटें जहां भाजपा गंवाती हुई नजर आ रही है, तो वहीं Congress को लेकर भी लगातार विरोध देखने को मिल रहा है। Congress की सबसे बड़ी समस्या टिकट वितरण को लेकर है। देखिए, आजादी के बाद से ही अगर बात की जाए तो Congress ने हमेशा अल्पसंख्यक और ब्राह्मण समाज पर भरोसा जताते हुए उनको टिकट दिया था और लगातार इन प्रत्याशियों ने Congress को जीत दिलाई थी और उनके विश्वास पर खरे उतरे थे। लेकिन साल 2024 का लोकसभा चुनाव कुछ अलग है। इस बार Congress ने न तो किसी अल्पसंख्यक प्रत्याशी पर भरोसा जताया है और न ही किसी ब्राह्मण चेहरे को टिकट दिया है। ऐसे में इन दोनों ही वर्गों की जो नाराजगी है वह bjp के सामने खुलकर आ चुकी है। अगर हिंदू ब्राह्मण सभा की बात की जाए, उनकी ओर से इस लोकसभा चुनावों में Congress का बाइकट करने की चेतावनी दे दी गई है, तो वहीं अल्पसंख्यक वर्ग भी अब उनसे नाराज नजर आ रहा है। ऐसे में प्रथम चरण के जो चुनाव होने हैं उसके नामांकन के बाद अब Congress डैमेज कंट्रोल में जुट गई है। बताया ये जा रहा है कि दूसरे चरण की जो नामांकन प्रक्रिया आज से शुरू हुई है उसको लेकर अब Congress कुछ उधेड़बुन में नजर आ रही है। आला कमान ने भी राजस्थान के जो लीडर हैं उनसे जवाब तलब किया है कि आखिर टिकट वितरण में राजस्थान आला कमान की ओर से इतनी बड़ी चूक क्यों हुई है। दो महत्वपूर्ण वर्ग, चाहे वो अल्पसंख्यक हो या ब्राह्मण जो वर्ग है वह है, उनकी अनदेखी क्यों की गई है। ऐसे में आने वाले समय में इन दोनों ही वर्गों को खुश करने के लिए दूसरे चरण के मतदान जो 27 अप्रैल को राजस्थान में होगा और 4 अप्रैल तक जिसकी नामांकन प्रक्रिया चलेगी, उसमें अब इन दोनों ही वर्गों को खुश करने के लिए कुछ जो सीटें हैं उन पर नाम में परिवर्तन हो सकता है। ऐसे में अब देखना होगा कि Congress क्या इन दोनों ही वर्गों को संतुष्ट करने में खुश रहेगी। bjp जो पिछले 10 सालों से लगातार 25 सीटें जीतने का रिकॉर्ड बना रही है, इस रिकॉर्ड को क्या Congress भेद पाएगी? कुछ सीटें, जैसा कि राजनीतिक पंडितों का यह कहना है कि इस बार कुछ सीटें Congress की झोली में जा सकती है, तो एक दो सीटें Congress ने जिनसे गठबंधन किया है उनकी झोली में भी गिरती हुई नजर आ सकती है। चुनाव काफी रोमांचक हो चुके हैं, bjp पावरफुल नजर आ रही है। अब की बार 400 पार का नारा पूरे देश में सुनाई दे रहा है, तो bjp अपनी साख बचाने के लिए लोकसभा चुनाव में उतरी है। ऐसे में अब देखना होगा कि दो वर्ग जो इस समय Congress से सबसे ज्यादा नाराज हैं, इन दोनों ही वर्गों को Congress कहां तक मना पाती है। आप देख रहे हैं the Nagari news, मैं हूं ललित वर्मा।